हाय गाइस, आप सब कैसे हो? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। सो गाइस चलिए शुरू करते हैं आज का ब्लॉग। सो गाइस कोलकाता में मौसम बहुत ही ज़्यादा मतलब ठंड है, बारिश भी हो रही थी और फिर ना मतलब वेदर बहुत ज़्यादा ठंड है और फिर इस टाइम पे ना काम करने का एकदम ही दिक्कत, बहुत सारा जैसे दिक्कत होता है। और थोड़ा थोड़ा देखिए छत पे धूप उठा है ना, तो छत पे आई थी तो यहाँ पे देखिए मिर्च का जो प्लांट है ना, यहाँ पे देखिए हरा मिर्च का प्लांट है। इसमें थोड़ा मतलब दो तीन छोटा छोटा हरा मिर्च अभी हुआ है और एक बड़ा हुआ है और दूसरे वाले में भी थोड़ा सा फ्लावर दिख रहा है। और फिर देखिए इस प्लांट में तो पहले ही फ्लावर आया था लेकिन मिर्च अभी तक नहीं हुआ। ये वाला भी एक मिर्च है। तो देखिए तो यहाँ पे बहुत सारा टमाटर का प्लांट है और ये ना मतलब इसको लगाया नहीं, ये ऑटोमेटिक हुआ है। जैसे धनिया था ना, धनिया में इसका दाना था। तो गाइस यहाँ पे देखिए थोड़ा बहुत लहसुन में थोड़ा सा लहसुन में उसको थोड़ा सा क्या कहते हैं, कली होता है ना, वो दिख रहा था। तो मैंने सोचा कि यहाँ का लहसुन लगा देती। और यहाँ पे प्याज भी देखिए, प्याज में भी कली दिख रहा था। तो इसको यहाँ पे अगर देखती कि प्याज का पत्ता होता है या नहीं। और यहाँ पे भी थोड़ा बहुत टमाटर का प्लांट है और इसमें देखिए बहुत सारा टमाटर अभी धर मतलब है। और हनुमान की वजह से ना ये पूरा मतलब नेट लगा दिया है, क्योंकि ये हनुमान खाते नहीं हैं लेकिन पूरा बर्बाद कर देते हैं ये टमाटर तोड़ तोड़ कर। और सुबह सुबह देखिए कपड़ा धो के मैंने सुखाने के लिए रस्सी में डाल दिया। और फ़िलहाल थोड़ा सा ये काम का प्रेशर था, क्योंकि आज मतलब इस हफ्ते में एक दिन ये लेके जाते। ये देखिए थोड़ा बहुत मतलब लिफाफा ज़्यादा हुआ है, ये देखिए यहाँ पे भी बड़ा वाला एक लिफाफा इस ये भी ज़्यादा हुआ है। तो इसको भी मतलब हम लोगों ने दे दिया कि ज़्यादा वाला चीज़ भी हम लोग नहीं रखते, कि दो तीन ज़्यादा भी होता है वो दे देते। और फ़िलहाल दोपहर में लंच में आज बनेगा ये जो सिम है ना, एकदम मतलब छोटा छोटा एकदम, इसका बहुत ही कम प्राइस है। ये इसको एकदम मतलब प्रॉन का एकदम छोटा सा बेबी बेबी प्रॉन जिसको कहते हैं, इसको सिम भी नहीं कर सकते हो, उससे भी बहुत ही छोटा। तो ये ना दस रुपया का सिम है और इसको ना आज भरता बनाएंगे। तो इसमें मैंने इसको धो के अच्छी तरीके से साफ़ करना बहुत ही ज़रूरत है। तो इसमें तो बहुत सारा ये वो रहता है, वो जो का, क्या कहते हैं उसको, कांकड़ा टाइप का, पता नहीं क्या क्या उसको कहते तो वो सब रहते हैं। तो उसको साफ़ करके अच्छी तरीके से धो के ना और जालीदार किसी चीज़ में इसको पानी पूरा पानी निकल जाएगा उसमें रख दिया था। और फ़िलहाल देखिए थोड़ा सा तेल डाल के उसमें ये जो छोटा वाला मतलब स्टीम है ना, इसको डाल दिया। और फिर उसके ऊपर थोड़ा सा नमक, हल्दी, लाल मिर्च पाउडर डाल के इसको थोड़ा सा मैं पका लूँगी। मतलब बंगाली में कहते हैं इसको जाल दवा। तो गाइस ये थोड़ा सा ऐसे करके ये इतना सारा भरता नहीं बनाएंगे तो दस रुपया का जो मतलब वो सीम है, इसका आधा मैं उठा के रख दूँगी और आधा भरता बनाऊँगी। तो आज मतलब मछली बोलिए, ये यहाँ पे पाँच रुपया का खाएँगे भरता। सो गाइस विंटर के सीज़न में विंटर तो ठीक है, लेकिन बहुत ज़्यादा जब ठंड पड़ता है ना, तब काम करने में बहुत ही दिक्कत होता है। तो फिर जो करना ज़रूरत है वही करती हूँ कि खाना, थोड़ा बहुत कपड़ा, पोछा, झाड़ू ये, और एक्स्ट्रा काम करने में भी दिक्कत होता है। सो गाइस देखिए थोड़ा सा उठा लिया है ये सिम, और थोड़ा सा इसमें कढ़ाई में थोड़ा सा मैंने और तेल डाल दिया, और इसमें थोड़ा सा ये वाला सिम भी इसको फ्राई कर लूँगी, क्योंकि इसका मैं भरता बनाऊँगी। सो यही बात है कि विंटर में इतना जब कपकपाहट वाला ठंडा पड़ता है ना, तब कोई भी काम करने में अच्छा नहीं लगता। तब ना ठंडा इतना ज़्यादा होता है कि खाना बनाने में भी दिक्कत होता है। तो फिर भी क्या करूँ, बनाना तो पड़ता है। तो यहाँ पे देखिए इसको, ये जो सीम है ना, इसको फिर एकदम सुखा लूँगी। देखिए पूरा एकदम तेल में अच्छी तरीके से बना लिया है। फिर इसका मैं भरता बनाऊँगी और फिर भरता बनाने के लिए मैंने ले लिया है प्याज। तो प्याज को एकदम बारीक बारीक सा काट दिया है और यहाँ पे जो मिर्च है ना, सूखा मिर्च, इसको ना मैंने गैस में जला लिया है। इसको मैंने तेल में तला नहीं है, जला हुआ मिर्च होता है ना, बहुत ही टेस्टी बनता है। और इसको ना नमक में पहले मसल मसल के इसको एकदम पूरा मिक्स कर लेंगे नमक में। फिर उसके बाद ये जो तेल और प्याज है ना, इसके साथ भी मिक्स कर लूँगी और फिर इसका मैं भरता बनाऊँगी। ये ना पंता जो है ना, उसके साथ भी अच्छा लगता है। और हम जैसे भी ये ये वाला जो प्रॉन मिलता है ना, मतलब छोटा वाला सीम, ये हम लोग बहुत ज़्यादा ख़रीदते हैं और ये बहुत सस्ता भी है और खाने में भी अच्छा लगता है। और इसका पकौड़ा भी होता है। सो गाइस एक दिन पकौड़ा भी बनाऊंगी, आप लोगों के साथ शेयर भी करूंगी। सो ये और ये पंता के साथ भी अच्छा, जैसे बंगाली लोग पंता खाते हैं, जैसे जो चावल बच जाता है ना, वो दूसरे दिन पानी डाल के वो वाला उसको पांता कहा जाता है, तो उसके साथ भी खाते हैं और ऐसे भी जैसे गरम चावल के साथ भी खाते हैं। तो देखिए ये बन चुका है बहुत ही टेस्टी भरता। तो इसके, इसको अच्छी तरीके से देखिए मैंने यहाँ पे रख दिया है, इसके ऊपर एक मिर्च भी रख दिया है। कितना अच्छा लग रहा है देखने में। सो खाने में बहुत ही टेस्टी है गाइस। तो ये वाला पूरा एकदम चटपटा होता है और इसके साथ ना खाना भी ख़त्म हो जाता है, इतना अच्छा लगता है। और दूसरी तरफ देखिए थोड़ा सा दाल भी मैंने उबाल लिया है, दाल भरता भी बनाऊंगी आज। और थोड़ा सा सीम को मैंने फ्राई कर लिया और बेटे के लिए सिर्फ आलू फ्राई हुआ, तो इसीलिए बेटा आज बोल रहा था कि थोड़ा सा आलू फ्राई कर लो, उसी से मैं खा लूँगा। तो यहाँ पे सीम में ना थोड़ा सा नीम पत्ता के साथ सीम बना लूँगी और थोड़ा सा सीम ऐसे ही मैं उठा लूँगी, क्योंकि मम्मी को तो शुगर है ना बहुत ज़्यादा, अभी पाँच सौ इकसठ शुगर है। तो देखिए इसको नी, मतलब नीम पत्ता मम्मी के लिए बना दिया, तो रेडी है लंच थाली। और दोपहर को बेटे का लंच अच्छा नहीं हुआ क्योंकि बेटा तो ये सब कुछ नहीं खाया, तो इसलिए थोड़ा सा आलू फ्राई कर किया, मतलब कर दिया था, तो उसी से थोड़ा सा चावल खाए थे। तो इसीलिए बेटे के लिए थोड़ा सा यहाँ पे मैं बना रही हूँ नूडल्स। तो बेटा बोल रहा है कि मम्मी मुझे शाम को नूडल्स खाना है, तो और फिर कोई भी सब्जी वगैरह मत डालना, सिर्फ आलू और अंडे से नूडल्स बनाना।
तो थोड़ा सा अनियन डालो तो मैंने सोचा थोड़ा सा क्यूब क्यूब करके अनियन यहाँ मैं डाल देती हूँ। सो गाइस अगर वीडियो अच्छा लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कमेंट शेयर भी कर दीजिए। सो गाइस वही बात है कि हम लड़कियों को जितना भी ठंड हो, कपकपाहट वाली भी ठंड हो, कुछ भी हो, अगर इच्छा ना हो, मन ना चाहे कि कुछ भी हो, फिर भी काम करना पड़ता है। तो इसीलिए ना जो काम मतलब कर, बाद में कर सकते हैं, वो पड़ा हुआ रहता है और जो काम जैसे विंटर में कुछ काम रुका हुआ रहता है, बहुत सारा काम, हर काम जैसे ढूंढ ढूंढ के हर सारा काम नहीं कर कर पाते। तो जितना खाना पीना, कपड़ा धोना इतना ही काफ़ी है गाइस। ये ना करने में भी हालत ख़राब हो जाता है, इतना ज़्यादा ठंड होता है। सो गाइस अगर अच्छा लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और लाइक कमेंट शेयर भी कीजिए। और यही बात है, जिसको जो करते हैं ना उसे ही पता चलता है कि ठंड पानी में, ठंडे ठंडे मौसम में ठंडा ठंडा पानी से बर्तन धोना, कपड़ा धोना, खाना बनाना, साफ़ सफाई करना कितना तकलीफ़ होता है। कोई कोई लोग बोलते कि घर का काम करने में क्या होता है, घर का काम ऐसे नॉर्मली हो जाता है। सो गाइस आज का वीडियो यहाँ पे ख़त्म करती हूँ, मिलते हैं फिर अगले ब्लॉग में। Bye bye guys.